कल सवेरे आट बजे से लाकर दो बजे तक बाड मेर बंद का आवान किया गया है सभी बाड मेर की जंता से भी निवदन है कि शांति पूर्ण बंद रखें स्वतह बंद रखें किसी को भी इस प्रकार का नहीं करना पड़े जबर्दस्ति नहीं करने पड़े ऐसा निवेदन नहीं कि सभी बंद रहे जो बस्टर कुछ ऑने आनो नो तर डिल्स लाहिप! पीज भुरुवफ! गल्पिर्णे एलगेंस विल्पितार एग एलगेंस लुटेंगेंगेंगेंगेंगें गिए इस्टार हमादने एफ टूरूमक पादी। कुझा आपूदस्य तूर्था जास। कुझा Ϭड़ क्लिषा देल पेजी जातों तूर्था बुताब ए उन्त thing कुझा浅ऑद प्रैजीINट णिए पाशिदो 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 सर्व इंदी समाज के चरप से मोज़िदो पूस्त चाहिए हम सभी की यह मांग है राश्ट्रत की महुज़से दिन है राटिपाल से दिन है कि वहाँ अपने अजीदार का इस्तेमाल कर्ते हुए जो उद्यपूर में एक इसको उग्रवादी नहीं तो एक सोची समझी गटना कहना चाहिए उग्रवाद की गटना भी है और एक कानून के उपर तमाचा दिखाने वाली जैसी भी गटना है इस गटना के बाद में ऐसा नहीं लगता है कि कुछ लोगों को कानून का राज नहीं है उनके मन के मनसुबे जिस प्रकार के लगते हैं उसी तरह से उनको ऐसा लगता है कि हम कुछ भी करेंगे और इस देश में हिंदुस्तान में चलेगा उसके खिलाफ लोगों में भेंकर अक्रोश है और उसी अक्रोश के चलते हुए दारा 145 लगाने के बावजूद भी सभी को शांत रहने का कहने के बावजूद भी उनको ऐसा लगता है कि हमें दबाया जा रहा है यह इस प्रकार की घटने केवल राजस्तान में क्यों हो रही है इतना बड़ा देश हिंदुस्तान है लेकिन लगातार राजस्तान में इस प्रकार की घटने हो रही है उससे यह सिद्ध होता है कि राजस्थान की सरकार तुष्टी करण की नीती से प्रेरिध होकर और व्यवार कर रही है सरकार को इस बारे में तुरंत सोचना चाहिए कि हम निश्पक्स कारवाई करें कि ऐसे इस प्रकार के जो अप्रादी प्रवर्ती के लोग हैं उनके खिलाफ तुरंत कारवाई करने चाहिए बार मेर की सर्व हिंदु समाज की यह मांग है कि जो उद्यपूर में घटना हुई है उन व्यत्तियों को तुरंत फांसी मिलनी चाहिए और उनके पीछे जो उनके आका है उन तक भी उचित कारवाई होकर और उनके खिलाफ कारवाई होकर उनको भी बंद करना चाहिए और तुरंत से तुरंत इसका निरने होकर और उनको को फांसी की सजा मिले कि जन भावना इतने तीव रहे इसके चलते हुए सभी लोगों की यह इच्छा है कि शांती पूर्ण बाड़ मेर बंद होना चाहिए हमारे बाड़ मेर की परंपरा भी रही है यहां किसी भी प्रकार के अंदोलन शांती पूरुक रहे हैं और उसी के नूर रूप कल सवेरे आट बजे से लगा कर दो बजे तक बाड़ मेर बंद का आवान किया गया है सभी बाड़ मेर की जंता से भी निवधन है कि शांती पूर्ण बंद रखें स्वतह बंद रखें किसी को भी इस परकार का नहीं करना पड़े जबरदस्ति नहीं करनी पड़े ऐसा निवधन है कि सभी बंद रखें और बंद में सयोग देकर और यहां शिद्ध करें कि इस प्रकार की घटनाएं हमारे देश में नहीं चलेगी दो बज़े गांधी चौक में इकटे होकर और बाडमेर बंद का आवान करने के बाद में यहां आकर और पुनग्यापन दिया जाएगा उधैपुर में दो दिन परले कन्यालाल नामक यूद की बरबरता पूरुत ज हाते हैं एक खेन रएंग्या, आजिसे राजास्तान सरकार, ऑन आतन कियों को तकथ रुष्टी करने वाले इस दिम्दियों को संपर्दाय को सरक्षन दे करके और शह दे करके पुलिस निटूल हो जाती है इसे मामलों में इस परकार की जगन्य हत्या है जगजोर देने वाली है और संपूर राजस्तान ने बलके हिंदुस्तान को यह सोचने के लिए मजबूर करती है कि अब हमारे को किस परकार से जागना चाहिए तो आज क्या था संत अब हवा का राजय माना जाता था इस बरबर घटना के बाद में जो आकरोस है आकरोस की पराकास्टा होगी उसका पनिना माने वाले भोईशे में देखा जाएगा तरफासी दी जाए के वाली दो अत्यार है नहीं बलकि इनके पीछे बहुत बड़ी साची से बहुत बड़ा ग्रूप है उन सभी ग्रूप सभी को परदाफास करके और जिनका सरक्षन है राजदिर सरक्षन है या पुलीश की सिथिल्दा और लचिलापन है सभी लोगों को उन सब को सड़न तर पूर इस परकार से लिपते हैं उन सब को गिवद्ण करकूर करके और कथोर से कथोर तंडी के आज किसे को गयाप accumulated, mortal को का क्यापन कफ आए और कले काई आज पड़्ड़ में हचाने हैं. उनको उजागर करके उनको भी फासी दी जाए और इस सरकार को तुरंत हम राष्टपती मोदे से निवेदन किया है कि तुरंत हटा करके या राष्टपती सासर लागू किया जाए